अजीज तल्बा कैसे हैं ठीक है सारी ठीक है मैं आज आप छोड़ी सी बात आपसे करना चाहता हूं वो यह है कि घर को रेनोवेट भी करते हैं ऐसे ही है ना घार के दुबारा डिस्टेंपर कराते हैं सोफे जो है उनके कवर तबदील कराते हैं बैट शीट तबदील करते हैं डेकोरेशन पीस लेते हैं तो घर को डेकोरेट रेनोवेट किया जाता है इसी तरह इंसान भी अपने आपको रेनोवेट कर सकते हैं हार इंसान अपने आपको रेनोवेट कर सकता है अपने पहली हालत से दूसरी हालत बेतर बना सकता है समझा रह ही है बाकी मखलुकात में शहरत नहीं है बाकी मखलुकात भी वैसे एक वक्त आता है कि प्रिंदे नए पुराने पर जो है वो फैंक देते हैं और नए पर जो है उनके उगाते हैं इवन के चील के बारे में शाहीन के बारे में मिशूर है कि वह अपनी पहली चोंच को तोड़ देता है एक वक्त आता है वो पत्थर पे जोर जोर से मारता है और अपनी चोंच के आगे तोड़ देता है और नई चोंच उसके बाद होगाती है यानि हार मखलूक हार चीज रेनोवेशन की तरफ जाती है और इंसान जो हैं बाद इंसान अपने आपको रेनोवेट करते हैं और बाद लोग सालों साल तक वो ही रहते हैं जो थे तो आपने अपने आपको रेनुवेट करना है अपना निया वर्शन जो है लाच करना है अब जो है गर्मियां भी गुजर गई हैं कोविड भी इंशालला हमेशा के लिए जा चुका है अच्छे मौसम आ रहे हैं के मौसम आ रहे हैं उसके लिए सबसे पहले सोचें कि हमने अपने आपको अगर हम नालैक हैं तो हमने नालैक नहीं रहना अगर हमें लोग बुद्धू कहते हैं तो हमने बुद्धू नहीं रहना और यह आपके हाथ में हैं कि आप अपने आपको तब्दील कर सकते हैं अग ये भी आप कर सकते हैं, बशर्टे के आप अपने आपको रेनोवेट करें, अपने आपको तब्दील करें, अपनी आदात देखें, कौन से आदात हैं जो आपको आगे नहीं जाने देती, कौन से आदात हैं जिसकी वज़े से आप सुस्ती और काहिली का शिकार हैं कौन सी ऐसी आदात हैं जिसकी वज़े से आप जो है आगे नहीं बढ़ पा रहें जिसकी वज़े से आपकी इज़त में इजाफा नहीं हो रहा आपको पता चल जाएगा कि कौन सी आदात हैं अगर आप कहें है और फिर मैंने अच्छा perform करना है तो अपने आपको shut up काल दें ऐसा नहीं हो सकता अगर आपने वक्त जाय करना है अपने काम पे तवज़ों नहीं देनी तो फिर ये बुरी आपकी अगर आप अच्छा सोचते नहीं हैं अपने साथियों के बारे में बुरा सोचते हैं तो ये बुरी आदत है आपकी अगर आप वालदेन को रस्पेक्ट नहीं देते तो ये भी बुरी आदत है आपकी इस सारी बुरी आदाद पे क्रास लगाएं और नई और अच्छी आदात को अडाप्ट करें नई और अच्छी आदात वो जिस से आपकी इज़त में इजाफा हो आप अच्छा सोचना शुरू कर दें अपनी मन्जिल का तायन करें अपनी थारी एनर्जीज को एकठा करके अपनी सही डिरेक्शन में लगाएं अल्ला ने आपको बड़ी एनर् चीज को आप यकजा करके अपनी सही डिरेक्शन में लगाने का सोचें बुरी आदात को खतम कर दें हमेशा आपने दुसरे साथियों को रस्पेक्ट दें जो क्लास में पढ़ाया जा रहा है सोफीस्द कंसेंट्रेशन से सुनें और हर चीज को वही पर समझ लें जो समझ न आपको प्रेजेंटेशन देनी है तो खड़े हो जाओ और बो ये भी अच्छी आदत है आपनी अच्छी आदाब का यह तक करें या आप खुद अनलसिस कर सकते हैं कि आपके दरमियान बहुत ही अच्छे एक्जंपलिर स्टुडेट मुझूद हैं उनकी आदात का जैसा ल करेंगे बुरी आदात को खतम कर दें अच्छी आदात को लिया है तो आपने आपको रेनुवेट कर दें जैसे मैंने कहा है कि घर पुरानी बैट शीर्ट को उठाके आपने बैप फैंक दिया नए दिस्टेंपर कराया अपने आपको इसी तरह पुरानी चीजों से निजात हासल करें पुरानी आदाद से बुरी आदाद से निजात हासल करें और नई चीजों को अडाप्ट करें जो लोग रेनुवेट नहीं होते जो लोग रेनुवेट नहीं होते वो दस साल के बाद भी उदरी खड़े होते हैं वो आज भी नलाइक होते हैं दस साल के बाद भी वो प्रिक्टिकल लाइफ में जाते हैं तो वहां भी नालाइक होते हैं, या नालाइक नहीं रहना, लाइक बनना है, क्यूंकि आपको इज़त चाहिए, आपको मकाम चाहिए, वो इनी चीजों से हासिल होगा, अगर आप ब्रेक लगा के खड़े हैं के नहीं, मैंने कोई हिलन ही नहीं है यहां से, तो फिर शायद कोई नहीं हिला सकता, हिलने के लिए आपको खुद हिलना पड़ेगा, और्गिनाजेशन की मैं अगर मिसाल दूं, तो कुछ अर्सा पहले, 10-15 साल पहले, 15 साल शायद ज्यादा, नोकिया एक मुबाइल कॉंपनी थी, आपने नहीं नोकिया होता था और जिसके हाथ में नोकिया नहीं होता था, वो समझता है कि सब स्टेंडर्ड मुबाइल मैंने उठाया हुआ है, तो नोकिया एक ब्रांड था, एक पहचांग थी, लेकिन 5-7 साल पहले या श्याद ज्यादा मुझे गया नहीं है, नोकिया उसने माइक्रो मार के रो रहा था, ये नोकिया मुझे बहुत प्यारा था, मैंने अपनी वक्त, अपना खून, अपनी सब कुछ इस पे लगा दिया था, मैंने इसको दुनिया का ब्रांड नबर वन बना दिया, लेकिन मेरी बदकिस्मती ये, कि जब मैं नबर वन बन गया, तो फिर मैंने दुनिया तब्दील होती रही, मैं उदरी खड़ा रहा हूँ, और आज इस पे आगया हूँ, कि मुझे ये बेचना पड़ रहा है, ये एक छोटी सी वीडियो मुझूद है, शैद वो आपके साथ तल्लक भी नहीं है उसका, वो हाइलेंड का है, लेकिन देखेंगे तो अपने आपको ढाल लो, आपके वालदाइन की क्या खायशात हैं, आपके असाथा की क्या खायशात हैं, आपका वक्त आपको क्या पुकार रहा है, उसका जवाब दो, और अपने आपको तब्दील कर दो, उस हालात की रिक्वार्मेंट के मुझाबे, आप हमेशा खुश र कि दाड़े मार के रोएंगे जब देखेंगे के मेरे साथी पदनी कहां पहुंच गए हैं और मैं एक बेवस्त बंदे की तरह कहीं आम सी जगह पे खड़ा मेनत कर रहा हूं और उस वक्षेद रोने से कोई फैदा नहीं होगा आज सोच लोग बड़ा फैदा होगा थैंक यू किवें लमाड़ा थैंक being